Hello friends, स्वागत है सभी का मेरे चैनल में। आज मैं शेयर कर रही हूँ विंटर स्पेशल मेथी के पराठे की रेसिपी कि बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट पराठा बनके तैयार होगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है दो कटोरी गेहूँ का आटा। इसके साथ में मैं डाल रही हूँ टू टेबल स्पून बेसन। बेसन डालने से पराठे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और टेस्ट भी अच्छा आता है। अभी डालेंगे वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लिया है मैंने जीरा पाउडर और यहाँ पे आधा चम्मच के करीब हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। एक चम्मच लिया है अजवाइन, इसे हाथों से क्रश करते हुए डालेंगे तो टेस्ट भी अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। अब यहाँ पे मैंने मेथी ले ली है, उसे बिल्कुल बारीक काट लिया है, इसे भी हम आटे में मिक्स कर देंगे। मेथी के डंठल मत लीजिएगा, नहीं तो पराठे बेलते टाइम फटने लगेंगे। अब यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पे मैंने ली है हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। तो यहाँ एक इमामदस्ता ले लेते हैं और इसे डाल देते हैं इसमें। अदरक को थोड़ा सा कट करके डालेंगे, मिर्ची को भी काट लेंगे ताकि कूटने में आसानी हो और इसे हम दरदरा कूट के तैयार कर लेंगे। इस तरीके से पराठे बनाएंगे, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट पराठे बन के तैयार होंगे। तो ये भी मैंने कूट लिया था, इसे डाल देंगे आटे में। सभी चीज़ों को एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी अभी बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि मेथी में भी मॉइस्चर है, तो पहले हम इसी से आटा को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं तेल डालना पहले भूल गई थी, तो एक चम्मच के बराबर हम यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल देते हैं। एक बार इसे फिर से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका एक सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लेना है। पराठे के लिए जब आटा लगाएंगे ना तो एकदम सॉफ्ट डो लगा के तैयार करना है, तभी जो पराठे होते हैं बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं। यहाँ पे मैंने आटे को मिक्स कर लिया है। अभी हम इस तरीके से इसे हाथों से गूंथ लेंगे और इसे सॉफ्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। यहाँ पे आटा लगा के मैंने रेडी कर लिया है। अब थोड़ा सा इसके ऊपर से हम ऑयल लगा देंगे और आटे को चिकना कर लेंगे। अब हम इसे ढक के रख देते हैं दस मिनट के लिए। अगर आपके पास टाइम है तो इसे आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं।
जिस टाइप के पराठे बनाने हैं, पतले या मोटे, उस हिसाब से हम थोड़ा सा आटा ले लेंगे और इसे गोल शेप दे देंगे। और यहाँ पे सूखे आटे पे इसे कोट करेंगे और इसे हम बेल लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसे बेल लिया है। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा घी लगाएंगे। आपको जो भी पसंद है घी या ऑयल कुछ भी इसमें लगा सकते हैं। और फिर से हम रोटी को फोल्ड करेंगे, उसके ऊपर से भी घी लगाएंगे। मैं यहाँ पे ट्रायंगल पराठे बना रही हूँ, आप चाहें तो गोल भी इन्हें बना सकते हैं। बच्चों का लंच बॉक्स हो या फिर सुबह का नाश्ता हो या आपको सफ़र में जाना है कहीं, तब भी आप इस तरीके से पराठे बना के ले जा सकते हैं और ये बहुत टाइम तक सॉफ्ट बने रहते हैं। यहाँ पे मैंने एक पराठा बेल लिया है, ना ज़्यादा पतला रखा है और ना ही ज़्यादा इसे मोटा रखा है। तवा मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था, तो पराठा डाल देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बढ़िया इसका कलर आ गया है एक साइड से। और इसमें लगा देंगे हम ऊपर से घी। और इस पराठे को हम अच्छी तरीके से अलटते पलटते हुए क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। तो गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम आंच में हम इस तरीके से स्पैचुला से इसे दबा दबा के पका लेंगे तो पराठा भी क्रिस्पी बनेगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। यहाँ पे देख सकते हैं कितना बढ़िया ये दोनों साइड से सीख गया है। आप इस पराठे को चाय के साथ खाइए, दही के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये लगता है खाने में। तो देखिए एक पराठा मैंने सेक लिया है। यहाँ पे दूसरा पराठा भी मैंने डाल दिया है। देखिए एक साइड से ये भी सीख गया है, इसमें भी हम घी लगा देंगे और अलटते पलटते हुए इस पराठे को भी हम क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो एक बार इस तरीके से मेथी का पराठा बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत ज़्यादा टेस्टी ये पराठा लगेगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।